तृणमूल कांग्रेस की सांसद नुसरत जहां ने संदेशखाली को लेकर चुप्पी बनाए रखने पर हो रही आलोचना का जवाब दिया है। संदेशखाली उनके लोकसभा क्षेत्र बसीरहाट के अंतर्गत आता है और इस विवाद पर उनके बयान न देने पर एक तबका उनकी आलोचना कर रहा है। ना तो उन्होंने अब तक इस मामले पर कोई बयान दिया था और ना ही संदेशखाली गई हैं। इन आलोचनाओं पर उन्होंने एक्स पर लिखा, इस तरह के आरोपों को देखना दिल तोड़ने वाला है। एक महिला और लोगों के प्रतिनिधि होने के नाते मैंने हमेशा पार्टी की गाइडलाइन का पालन किया है। संदेशखाली मामले में हमारे मुख्यमंत्री ने पहले ही मदद भेजी है। लोगों की बेहतरी के लिए जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। हम कानून से ऊपर नहीं हैं, इसलिए इसका पालन करना और प्रशासन का समर्थन करना ही जरूरी है। मैंने खुशी के समय, मुसीबत के समय में अपने निर्वाचन क्षेत्र में लोगों की सच्ची सेवा की है। मैं अपनी पार्टी के दिशा निर्देशों के अनुसार कार्य करती हूँ। मेरा मानना है कि हमें राज्य सरकार और प्रशासन पर भरोसा रखना चाहिए। हमें एक दूसरे को टारगेट करने से बचना चाहिए और साथ आकर शांति कायम करने के लिए काम करना चाहिए। लोगों की सुरक्षा और उनकी भलाई हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। बाकी कौन किसके बारे में क्या कहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसा कि मैंने पहले कहा था, मैं फिर से दोहराऊंगी, राजनीति बंद करिए।